Hello everyone and welcome back to my channel. तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ यखनी पनीर की रेसिपी, जो कि बिना प्याज लहसुन के बनती है। आप फास्टिंग में भी इसे बना सकते हैं एंड यकीन मानिए बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। अगर आप इसे बनाएंगे तो सब बहुत ही प्यार से इसे खाएंगे और आपकी बहुत ज़्यादा तारीफ़ करेंगे। I hope आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर से कर दीजिएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर दीजिएगा एंड notification bell को भी ज़रूर से प्रेस कर दीजिएगा ताकि फ्यूचर में कोई भी नया वीडियो मैं अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। तो चलिए फटाफट से वीडियो शुरू कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने पैन लिया है एंड कुछ सूखे मसाले हैं, उन्हें रोस्ट करेंगे। तो यहाँ है आ, मैंने सौंफ लिया है, कोरिएंडर सीड्स है, जीरा है, लाल मिर्च है, बड़ी इलायची है, तो एक दालचीनी का टुकड़ा है, लौंग है और थोड़ी सी काली मिर्च है। तो इन्हें अच्छी तरीके से हम रोस्ट कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे तरीके से रोस्ट हो गया है। इन्हें मैं अलग कर लूँगी और एक अच्छी तरीके से पीस लूँगी इन्हें जार में। देन यहाँ पर मैं घी ऐड कर रही हूँ। तो ये रेसिपी घी में ही बनती है। तो दो टीस्पून ऑफ घी मैंने ऐड किया था और पनीर इसमें इस तरीके से हम गोल्डन होने तक पका लेंगे अच्छी तरीके से, पूरी चारों साइड से पक जाएंगे। तो यहाँ पर मसाला भी आप देख सकते हैं मैंने पीस लिया है अलग से। तो मोटी इलायची का छिलका हटा दूँगी, इसके सीड्स बाहर निकाल लूँगी। यहाँ पर पनीर भी हमारे गोल्डन हो चुके हैं, तो अब मैं इन्हें बाहर निकाल लूँगी। तो ये पनीर को निकालने के बाद में आप इसे ठंडे पानी में भिगो देना है। मैंने इसे ठंडे पानी में भिगो दिया ताकि ये सॉफ्ट ही रहेंगे, बिल्कुल भी ये कड़े नहीं होंगे। तो यहाँ पर मैंने काजू को भिगो के रखा था, कम से कम दस बारह काजू लिए थे, गर्म पानी में भिगो के रखा था। तो इसका हमें एक बहुत ही अच्छा सा स्मूथ सा पेस्ट बनाना है। एंड थोड़ा सा पनीर मैंने रख लिया था, उसमें थोड़ा पानी ऐड किया, उसे अच्छा सा स्मूथ पेस्ट तैयार कर लिया है। देन यहाँ पर मैंने घी लिया है, तो दो टीस्पून ऑफ घी लिया है, एक तेज़पत्ता ऐड किया है, उसमें थोड़ा सा जीरा ऐड किया है, अप्रॉक्सीमेटली हाफ टी स्पून ऑफ जीरा ऐड किया है। थोड़ा सा यहाँ पर मैंने जिंजर ग्रेट करके ऐड कर दिया। उसके बाद में काजू का जो पनीर का और काजू का पेस्ट बनाया था वो इसमें ऐड कर दिया एंड कंटिन्यूसली लो फ्लेम पे इसे मैं चला रही हूँ। देन थोड़ा सा जार को धो के इसमें थोड़ा पानी भी ऐड कर दिया है एंड इसे इस तरीके से चलाते रहना है। देन यहाँ पर घर का दही मैंने यूज़ किया है, बिल्कुल भी खट्टा दही यूज़ नहीं करेंगे, उसे अच्छी तरीके से फेंट लिया एंड अप्रॉक्सीमेटली यहाँ पर मैंने एक कप दही इसमें ऐड कर दिया एंड लो फ्लेम पे ही कंटिन्यूसली इस तरीके से मैं इसे चलाते रह रही हूँ। आप देख सकते हैं इससे दही जो है वो फटेगा नहीं और अच्छी तरीके से मिक्स हो जाएगा। काजू का और जो पनीर का पेस्ट है उसके साथ में ऐसे मिक्स हो जाएगा, पूरा gravy अच्छी सी थिक gravy बन जाएगी इसकी। उसके बाद में यहाँ पर थोड़ा सा मैंने हाफ टी स्पून ऑफ इलायची पाउडर ऐड किया है, तो इससे भी फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। देन जो मसाला हमने पीसा था तो वो मसाला इसमें अप्रॉक्सीमेटली वन टीस्पून ऑफ मसाला मैंने इसमें ऐड कर दिया है। तो इसके बाद में इसे हम एक बार मिक्स कर लेंगे अच्छी तरीके से। बॉयल आ गया है। बॉयल आने के बाद यहाँ पर पनीर मैंने पनीर जो है वो पानी से निकाल लिया था अच्छी तरीके से निचोड़ के, उसके बाद इसमें ऐड कर दिया है। देन यहाँ पर अब मैं सॉल्ट ऐड कर रही हूँ, तो सॉल्ट आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंगली इसमें ऐड करें। उसे एक बार वापस से मैंने मिक्स कर लिया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी थोड़ी सी gravy जो है वो पतली है, इसे थिक करना। अलग पैन यहाँ पर मैंने लिया है।
एंड इसमें मैंने घी ऐड कर दिया है। तो यहाँ one and half teaspoon of ghee add किया है। तो इसके अंदर अब मैं कटी हुई शिमला मिर्च ऐड कर रही हूँ। तो एक शिमला मिर्च मैंने ली है, वो इसमें ऐड कर दिया। एक टमाटर लिया है, उसकी सीड्स निकाल दी थी एंड उसे भी इस तरीके से हम थोड़ा सा पकाएंगे, बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा क्रंच होना चाहिए। तो इसे हल्का सा मैं सौटे कर लूँगी इस तरीके से। एंड दूसरे गैस पे मैंने जो सब्ज़ी थी वो लो फ्लेम पे रखी है। तो आप देख सकते हैं घी जो है वो पूरी तरीके से अलग हो चुका है। देन यहाँ पर मैंने ये वन टेबल स्पून ऑफ मलाई ऐड की है, घर की मलाई ऐड की है। अगर आपके पास क्रीम हो मार्केट की तो वो भी आप ऐड कर सकते हैं। देन यहाँ पर कैप्सिकम और टमाटो भी मैंने इसमें ऐड कर दिया और सारी चीज़ों को एक बार मिक्स कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं कलर कितना सुंदर लग रहा है, बहुत ही ज़्यादा कलरफुल भी लग रही है। एंड तेज़ पत्ता जो है मैंने इसमें से निकाल दिया बिकॉज़ उसकी ज़रूरत नहीं है, जो फ्लेवर आना था तो हमारी सब्जी में उसका फ्लेवर आ चुका है। तो इसे एक बार मिक्स कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर धनिया पत्ती मैंने इसमें ऐड कर दी है, फिर एक बार इसे मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर हमारी जो gravy है वो भी थिक हो गई है। एंड आप देख सकते हैं बहुत ही क्रीमी डिलीशियस ये यखनी पनीर की रेसिपी है जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। यकीन मानिए बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगी। आप चाहे इसे पराठे के साथ में खाएं या जीरा राइस के साथ में खाएं, बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। एंड आई होप आपको भी ये रेसिपी पसंद आई होगी, ज़रूर से इसे ट्राई करिएगा। एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर दीजिएगा अगर इस तरीके की रेसिपीज़ आपको देखना पसंद है। See you in my next video. Till then take care and bye bye.